हलो फ्रेंड्स विल्कम बैक टू माई चैनल और आज की इस वीडियो में मैं उन्वाक्सिंग और डिमस्टर्शन प्रोवाइड करने जा रहा हूं बजाज कंपनी के रूम हीटर का इसका मॉडल है ब्लू हाट और ये एक ब्लूर टाइप रूम हीटर है अगर आप मेरे चैनल पर नए है और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कांड़ी सब्सक्राइब टू माई चैनल लाइक एन सेर दिस वीडियो तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं एक नए ब्लूर के मॉडल के बारे में सबसे पहले देख लेते ह इसके बॉक्स पर प्रोवाइड की गई डिटेल्स को यह रूम हीटर कुछ इस तरह का दिखता है और इसका मॉडल है ब्लो हॉट इस पर मिलती हमें टू येर्स की वारेंटी और यहां पर देखी जा सकते हैं इस हीटर की फीचर्स टू हीट सेटिंग्स दी गई है वन तू को थर्मल कट आउट दिया गया है सेटि प्लस के लिए इसमें फैन की भी सेटिंग दी गई है अगर आप इसे गर्मी में यूज करना चाहते हैं तो नॉर्मल फैन को यूज कर सकते हैं कंजीमर के अरका नंबर भी दिया गया है और यहां पर देख सकते हैं इसकी यह स्पेस्पिकेशन को इसका मॉडल है ब्लो हट एंड इस प्रोडक्क की एमर्पी ए 2999 रूपीज और इसकी रिटेल प्राइस वैरी करती है डिपेंडिंग ऑन रिटेलर से स्किम मैं पेस प्रा सकते हैं यहां पर देख सकते हैं इसकी वाटेज और इस हीटर को चलाने के लिए ज़र्वत होती है 230 वोल्ट की आए कुक्ली करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं इस प्रोड़क को क्लोजिए और इसकी अनबॉक्सिंग कम्प्लीट हो चुकी है और यहां पर देख सकते हैं सबसे पहले हमें दिखता है इसका वारेंटी पेपर इसपर मिलती है में टू येर्स की वारेंटी और जिस बी डिलर से पच्छेस करें कम्प्लीट डिटेल को फील करवा लें और यह इसकी के लिए आप इस manual को refer कर सकते हैं और यह है बजाज room heater blue hot का first impression इसकी build quality अच्छी है और यह metal की बनीवी है करने के लिए दोनों साइट से handle provide की गई है और यह इसकी bottom side और यहां पर देख सकते हैं लेक एड़ेस्टर दिया गया है इससे इसकी height को बढ़ाया जा सकता है मैं वीडियो कहके बताऊंगा कि कैसी से बढ़ाना है और यह इसकी top side air vents के लिए space दी गई है जब भी आप इसे use करें इसे cover किसी भी product से ना करें या इसके उपर कोई भी कपरा ना रखें कुछ इस तरह से आप इसकी height को बढ़ा सकते हैं आप देख सकते हैं इसकी height उची हो गई है इसे operate करने के लिए तीन switch दिया गया है off and cool का switch आप देख सकते हैं अगर cool here आप यूज करना चाहते हैं तो इस mode में on करें और warm पे अगर इसे set करेंगे तो यह 1000 watt का unit consume करेंगे and hot पे यह 2000 watts का unit consume करती है आप अपनी requirement के लिए सारी से use कर सकते हैं आप देख सकते हैं मैंने इसे power से connect कर दिया है और इसकी fan start हो गई है अभी यह cool here through कर रही है और hot here के लिए आप वार्म या hot piece से set कर सकते हैं प्रेंट्स यह थी बजाज कंपनी के room heater blow hot blow type heater की unboxing and demonstration की वीडियो और I hope की वीडियो आपको पसंद आई होगी और जानकारी मिली होगी एक नए room heater के model के बारे में अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने friends के साथ ज्यादा ज्यादा सेयर कीजिए किसी भी clarification क्लाइब मुझे comment कर सकते हैं मैं कोसिस करूंग उस comment के उपर जल से जल reply करो so thank you so much guys for watching this video thank you so much